health insurance agent kaise banehealth insurance agent बनने के लिए आपके पास दो ऑप्शंस अवेलेबल है। पहला है एजेंसी कोड और दूसरा है POS कोड। POS कोड यानी कि पॉइंट ऑफ सेल कोड। दोनों के बारे में डीपली जानते हैं। दोनों ही ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन आपको लेना है ये जानने के लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक देखें और दोनों ऑप्शंस में डिफरेंस क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो पे। पहले बात कर लेते हैं एजेंसी कोड, यानी कि अगर आप IRDA exam देकर एक एजेंसी कोड ले सकते हैं। एजेंसी कोड लेने पे आप एक लाइफ इंश्योरेंस, एक health insurance और एक gerneral insurance सेल्स कर सकते हैं। एजेंसी कोड लेने के लिए आपको IRDA का एक Exam देना पड़ता है जिसे कहते हैं IC thirty eight. IC thirty eight exam multiple choice option वाला Exam होता है जो आपको ऑनलाइन सेंटर पे जाके देना पड़ता है। कुल मिला के वहां पे आपको 50 क्वेश्चंस मिलते हैं, जिसमें से अगर आप 17 के ऊपर स्कोर करते हैं तो आपको पास माना जाता है, यानी कि 17 स्कोर अगर आप करते हो या इसके ऊपर तो फिर आप एलिजिबल हो एक एजेंसी कोड के लिए। वहीं अगर POS यानी पॉइंट ऑफ सेल की बात करें तो आपको POS लेने के लिए आप जिस भी इंश्योरेंस कंपनी के साथ जुड़ते हैं उनका खुद का एक इंटरनल Exam होता है ताकि वो आपको प्रोसेस ट्रेनिंग दे सके, साथ ही आपको प्रोडक्ट की नॉलेज हो। इसलिए वो इंटरनल टेस्ट होता है जो कि आप आराम से निकाल सकते हो उनकी ट्रेनिंग वीडियो को देख के या फिर उनके ट्रेनिंग डॉक्यूमेंट्स अगर आप चेक करते हो तो उसके थ्रू। बट क्योंकि POS कोड आपको बहुत आसानी से मिल जाता है तो यहाँ पे कुछ लिमिटेशंस है, क्योंकि आपने IRDA exam तो दिया नहीं है, यानी कि आपको पूरे बेनिफिट्स तो नहीं मिलेंगे, बट हाँ ये है कि आप health insurance सेल्स कर पाएंगे। सबसे बड़ी लिमिटेशन जो आती है आपको POS कोड के साथ वो ये रहती है कि आप 5 लाख रुपए से ऊपर का कवरेज नहीं सेल कर सकते हैं। प्लस कंपनीज कुछ प्लान्स को आपको रिस्ट्रिक्टेड रखती हैं, यानी कि आप उसको POS कोड पे लॉगिन नहीं कर सकते हैं। POS कोड पे जनरली कंपनी आपको कोई भी क्रिटिकल इलनेस यानी कि cancer, heart attack, stroke, nervous breakdown, paralysis या ऑर्गन फेलियर प्लस कोमोर्बिडिटी यानी एक से ज़्यादा बीमारी वाले प्लान्स को लॉगिन करने से मना करती है। ये प्लान्स अगर आप लॉगिन करना चाहते हैं अपने कस्टमर के लिए तो आपको एजेंसी कोड लेना होगा। तो ये भी एक मेजर ड्रॉबैक है आपका POS कोड का। अब दोनों में से बेहतर ऑप्शन अगर बात करें तो वो है एजेंसी कोड, बट इस आपको एक Exam देना होगा IRDA के द्वारा जो कि है IC thirty eight। और अगर आप Exam नहीं देना चाहते हैं तो देन POS कोड एक अच्छा ऑप्शन है, आप स्टार्ट कर सकते हैं इससे।